सें 1857 की क्रांती का दमन करने में अंग्रेजों को लगातार सफलता मिल रही थी इसका मुख्य कारण था हमारी आपसी फूट और हमारे ही लोगों द्रारा अंग्रेजों की मदद जांसी के किले पर लहराता स्वाधिनता का हरा जंडा अंग्रेजों की आँख का कांटा बना हुआ था छे जनवरी 1858 को सरहुरोस एक विशाल से न लेकर मौँ छावनी से जांसी के लिए रवाना हुआ रास्ते में रायगर्ट, सागर्ट, बानपुर, चंदेरी आधी विजय करता हुआ वो बीस मार्च को जांसी के पास पहुँचा जांसी में उस समय मध्यभारत के क्रांतिकारियों का केंद्र था और रानी लक्षमी बाई के साथ आसपास के अनेक वीर क्रांतिकारी मौजूग थे रानी लक्षमी बाई को जैसे ही सर्हियो रोस के आने की खबर मिली उन्होंने जहांसी के आसपास का तमाम इलागा खाली करवा दिया जिससे शत्रू को रसत आदिना मिले लेकिन कुछ राजाओं ने अंग्रेजों की इतनी मदद की कि उन्हें जहांसी तक पहुँचने में कोई कठिनाई नहीं हुई उधर रानी जहांसी का होसला बुलंद था वो ना सिर्फ क्रांती कारियों का नित्रत्व कर रही थी बलकि हर काम के निगरानी भी खुद ही करती थी उनके साथ पुरुष भीर ही नहीं बलकि महिलाएं भी थी जो युद्ध कला में प्रशिक्षन ले रही थी और मोर्चे बंदी में बड़ी तेजी से काम कर रही थी 24 मार्च 1858 को जहांसी की प्रसग धत्तो घन गरच ने अंग्रेजों की सेना पर गोले बरसाने शुरू किये 25 मार्च को अंग्रेजों ने भी जवाबी हमना किया 26 मार्च को कमपनी की सेना ने शेहर के दक्षणी फाटक पर इतनी जबरदस्त गोला बारी की कि छांसी की तोपों को देह जाना पड़ा तब पश्चीमी फाटक के तोपची घुलाम गोस खा ने अपनी तोप का मुठं अंग्रेजी सेना की ओर कर दिया घुलाम गोस खा की गोलन्दाजी के सामने कमपनी के सेना नहीं ठह सकी और उसकी तोप हैं चुप ہو गए गुलाम पॉस्पा की इस बहादुरी से खुश होकर राणी ने उसे सोने का कड़ा इनाम दिया था 28 और 29 मार्च को भी जहांसी की तोपो ने दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाया किन्तु अगले ही दिन अंग्रेजों की तोपो ने नगर की दिवार का एक हिस्सा तोर दिया इससे जहांसी की सेना का मनोबल थोड़ा कमजोर तो हुआ लेकिन रानी के नित्रत्व में रातों राग ग्यारा मिस्त्रियों ने कंबल ओड़कर दिवार को ठीक कर दिया सवेरा होते ही जहांसी की तोपे फिर गरजने लगी अंग्रेजों ने भी पूरी ताकत से अपना आख्रमन शुरू कर दिया दोनों और के लोग मारे गए फिर भी रानी लक्ष्मी बाई सभी मोर्चों पर खुच जाकर सेनिकों का होस्ता बढ़ार है थी तीन अप्रेल को जहांसी के स्थिती कमजोर होने लगी अंग्रेजों की विशाल सेना और गोला बारूत के आगे क्रांतिकारी सेना का टिक पाना मुश्किल हो गया फिर भी रानी घोडे पर सवार होकर अपनी सेना के सिपाहियों और अपसरों के होस्ते बढ़ा रही थी और बिजली की तरह सभी मोर्चों पर पहुचकर जरूरी आदेश दे रही थी उस दिन शहर के सदर दर्वाजे पर अंग्रेजों ने भारी मोर्चा बंदी की थी नगर की दिवार पर सिढ़िया लगा ली थी और उनसे चड़कर अंदर आने की कोशिश हो रही थी किन्तु जांसी की दिवारों से गोलों और गोलियों की इतनी जबरदस्त बोचार हुई कि अंग्रेजों की सेना को पीछे हड़ जाना पड़ा किन्तु उधर दक्षणी दर्वाजे पर किसी विश्वास खाती ने द्वार खोल दिया और अंग्रेजों की सेना नगर में विजय का डंगा बजाती हुई खुसके रानी ने खिले की दिवार पर से नगर निवासियों पर कमपनी की सेना के जुरुम देखे उन्होंने तुरंद एक हजार सिपाही लिए और मुकाबले के लिए बढ़ी अब तलवारों और बंदूकों की लड़ाई शुरू हो चुकी था रानी ने इतनी बहादुरी से युद्ध किया कि अंग्रेजी सेना को पीछे हटना पड़ा किन्तु रानी के कई वीर सरदार और बहादुर तोप्ची इस युद्ध में मारे गए उधर उत्तर दिशा का सदर दर्वाजा भी खुल गया और कंपनी की सेना वहाँ से आगे बढ़ने लिगी रानी ने सोचा कि विश्वास घातियों के कुछक्र के कारण अब और यहां ठहरना संभव नहीं रह गया है इसलिए यहां से निकल कर कहीं और जाएं और वहां से क्रांती का संचालन करें उसी रात को रानी लक्ष्मी बाई ने जहां सी छोड़ने का निश्चर किया उनकी दो सहेलियां सुन्दर और मुंदर और दस-पंद्रा सवार भी उनके साथ जाने को तैयार हो गए आधी रात के समय रानी ने अपनी पीच पर दत्तक पुत्र दामोदर राव को बांधा और कले की दिवार से हाथी की पीच पर कूत पड़ी उनका प्यारा सफेद खोड़ा तैयार था साथ जाने वाले वीर भी तैयार थी अब रानी कालपी की ओर बढ़ी उधर लेफटिनेंट बोकर को जैसे ही पता लगा उसने रानी का पीचा किया सवेरा हुने तक रानी मांडेर गाउद भूची जहां दामोधर राव को दूत पिलाया किन्तु तब तक पीचा करते हुए लेफटिनेंट बोकर के आने की खबर मिले जब लेफटिनेंट बोकर और रानी का आमना सामना हुआ तो रानी ने अपनी तलवार के एक ही बार से उसे मार किराया अंध में उसके साथी भी सिर्वर पैर रखकर भागी सारा दिन और आधी रात तक लगातार दोड़ता हुआ रानी का घुड़ा कालपी पहुँचते पहुँचते ही गिर कर मर गया रानी को इससे बहुत दुख हुआ कालपी में उस समय नाना साहब के भतीजे राव साहब और सेना पती तात्यटों पे मौझूद थी रानी ने उनके साथ बैठ कर सारी स्थिती पर विचार किया उधर बांदा के नवाब, शाहगड और बानपुर के राजा भी अपनी अपनी सेना लेकर कालपी आ गए सरहुरोज अपनी सेना लेकर कालपी आ गया वहां रानी के नित्रत्व में क्रांतिकारी सेना ने घमासान युद्धु किया अंग्रेजों की सेना के होसले कमजोर पड़ गए किन्तु उन्होंने संगठित होकर फिर से हमला किया और क्रांतिकारी सेना को हार कर पीछे हटना पड़ा 24 मई को कमपनी की सेना ने कालपी में प्रवेश किया रानी लक्ष्मी बाई अपने साथियों को लेकर कालपी से निकल गई उधर तात्य टोपे चुपचाप गवालियर पहुँचे और सिंधिया की सेना तथा गवालियर की जनता को क्रांति सेना का साथ देने के लिए तयार कर लिया गोपालपूर में तात्य टोपे ने रानी लक्ष्मी बाई और राव साहब को बताया कि गौलियर की सेना की मदद से हम कंपनी की सेना को हरा सकते हैं गौलियर पहुंचने पर प्रांतिकारी सेना का बड़े हर्श से स्वागत हुआ गौलियर की प्रांतिकारी सेना ने पूरी मदद की तयारी कर रखी थी तीन जून 1858 को गौलियर के फूल बाग में बहुत बड़ा दर्बार हुआ इस दर्बार में रुहेला, राजपूत और मराचा पल्टने भी मौजूद थी नाना साहब के भतीजे राव साहब को पेश्वा का प्रतिनधी मान कर सम्मानित किया गया तात्या ठोपे को प्रधान सेना पती बनाया गया और बीस लाख रुपए सेना में बाढ़े गया उधर सरहिरोज ने निश्चे किया कि इस समय तुरंत गौलियर पर हमला करना चाहिए उसे तात्या ठोपे की संगठन शक्ती का सबसे ज़ाधा डर था इधर राणी लक्ष्मी बाई ने राओ सहब आदी सभी को चेतावनी दी कि ये समय फुर्सत में बैठने का नहीं है बलकि सेना को मुकाबले के लिए संगठत करना जरूरी है किन्तु राणी की इस सलाह पर उन लोगों ने ध्यान नहीं दिया आफिर सर्हुरोज अपनी सेना लेकर ग्वालियर पहुँच गया क्रांतिकारी सेना तयार नहीं थी फिर भी तात्य टोपे ने आगे बढ़कर मुकाबला किया किन्तु क्रांतिकारी सेना हार गया 17 जून 1858 को राणी लक्ष्मी बाई और सेना पती जर्नल स्मित का मुकाबला हुआ राणी की दोनों सहेलिया सुन्दर और मुंदर विसात थी स्मित ने कई आक्रमान किये किन्तु राणी लक्ष्मी बाई ने हर बार उसे पीछे खदेर दिया इतिहासकार लिखते हैं कि उस दिन सुभा से शाम तक राणी लक्ष्मी बाई घोड़े पर सवार युद्ध भुमी में अध्वुत वीर्था के साथ रगती रही और विजई है 18 जून को जर्नल स्मिथ और अधिक से ना लेकर फिर से गौलियर के पूर्वी फाटर पर पहुंचा उस दिन दरसल अंग्रेजों ने कई मूर्चे खोल दिये थे इस बार जर्नल स्मिथ के साथ सर क्यूरोज भी था कहते हैं उस दिन सवेरे जब रानी अपने दोनों सहेलियों के साथ शर्वत भी रही थी तो खबर आई कि कम्पनी की सेना बढ़ी चलिया रही है बहुत बढ़ी फौज है रानी ने तुरंथ शर्वत का कडोरा प्हेंग दिया और युद्ध के लिए निकल पड़ी थे एक अंग्रेज प्रत्यक्ष दर्शी लिखता है तुरंथ सुन्दर रानी मैदान में पहुँच गए उसने बार बार तूपानी गती से सरहुरोज की सेना पर हमला किया लेकिन उसके सेनिकों की तादाद लगातार कम हो रही थी आखिर रानी लक्ष्मी भाई चारों और से खेंग गया थी लेकिन रानी ने फिर भी मुकाबला किया उस समय रानी की दो सहीलिया और दस पंदा सवारी शेश थी रानी तलवार से अपना रास्ता साफ करती हुई आगे पढ़े अंग्रेज अभी भी उनका पीछा कर रहे थी रानी की कती इतनी तेज थी कि अंग्रेजों के लिए उन्हें छूपाना भी मुश्किर हो रहा था लेकिन आगे नाला आ गया और रानी का घोड़ा नया था उसने बहुत कोशिश की कि घोड़ा नाला पार कर जाए लेकिन घोड़ा अड़ गया तब तक पीछा करते हुए अंग्रेज सैनिक वहां पहुँच गया तभी एक अंग्रेज सैनिक ने पीछे से रानी के सिर पर वार किया सिर का दाहिना भाग अलग हो गया फिर भी रानी ने घूंकर एक वार में ही उस सैनिक को मार दिया तभी एक और वार गुआ और रानी खूं से लट पर गुठी घोड़े से गिरते गिरते भी रानी ने उस अंग्रेज सैनिक को भी मार दिया तब तक रानी लक्ष्मी भाई का वफादार नौकर राम चंद्र राव देशमुक पहुच चुका था घायल और बेहोश रानी को उठा कर वो पास ही एक सादू की कुटिया में ले गया ताकि उनका मुद्च शरीर अंग्रेजों के हाथ न लगे